जे अज तमाम मिडिया बंधू के माध्यम से राज के सभी छात्रों को अत्यांत दूख के साथ सुचित करना पड़ रहा है कि जार्खन राज के आदर्निया टाइगर जगणात महतोजी का निधन हुआ और राज का महज एक नेता और मंत्री नहीं थे बलकि इस राज के एक सच्चे बीर सपूत इस माटी के इस धर्ती के हमेशा हक अधिकार के लिए बात करने वाला अंतिन सास तक एक बेटा थे इसके निधन से हम लोग बहुत मरवाहत हैं आहत हैं दुखित हैं पिडित हैं और इसके निधन से जो इस राज को छती हुई है वो अपूर्निय छती है साहिद इसका भरपाई आणिवाले दिनों में बहुत मुश्किल है इसलिए जो हमारा जारखंडी हित में खतियान अधारित नियोजन निती की जो मांग है यह हमारी मांगों को हमेशा से परमुक्ता से अंतिम सांस तक जोर सोर से उठाए हैं और जो 1932 के खतियान था जो केबिनेट में पारित करके राजपाल महदे तक भेजना था वो सोची कि उसका सरीर अस्वस्त होने के बावजूद भी एक अहम योगदान दिये थे बहुत ख अस्थक रहे इसलिए उनके सम्मान में सोग व्यक्त करते हुए बिनम्र सर्धान जली देते हुए हम लोग का जड़ नौ आठ अप्रील नौ अप्रील और दस अप्रील का तीन दिवस्य कार्श करम था उसको अस्थागीत करते हैं सर्वस्त हमती से चुकि संथाल परगना के नत्रित करता से बात हुए बोकारो धनबाद रमगर पलामो राची सभी के नत्रित करता का सर्वस्त हमती से शही काना है कि जगनात महतों महत्येक नेता विधायो कर मंत्री नहीं बलकि हमारी इस माटी का सच्चा वीरसपूत थे इसलिए आज उनका जो एक सपना था खतिया नाधारी अस्थान या नीती नियोजन नीती जो हम लोग परमुकता से सड़क पे लड़ रहे हैं उनका भी सच्ची सद्धान जली तभी होगी जब हम लोग इस आंदोलन को और आगे फुना गहसना करेंगे तो हम लोग पुना घसना करते हुए जलान करते हैं मीडिया के माईद्ध्यम से कि आगामे 17 अप्रील को हम लोग मुख्य मंत्री का घहराव करेंगे और 18 अप्रील को पूरे राज के जिला मुख्याले में मसाल जुलूस होगा और 19 अप्रील को संपोर्न जार्खन बन रहेगा मुख्य मंत्री आवास का घहराव जो आठ तारीक का प्रायोजित था उसको हम लोग अस्थागित करते हैं चुकि इतनी बड़ी छती के बाद भी अगर जदी हम लोग जार्खन के बारे में नहीं सोचेंगे और जो जार्खन के बारे में सोच रहे हैं उनके परती अगर अभार परकर करते हुए हम लोग जो मुख्य मंत्री आवास का घहराव रखे थे आठ तारीक को आनि आठ अप्रेल को उसको हम लोग अस्थागित करते हैं 10 अप्रेल को जो पूरे जार्खन बंद का था उसको भी अस्थागित करते हैं साथी साथ हम लोग यह घोसना करते है कि हम लोग लड़ाई बंद नहीं किये हैं, बलकि हम लोग अस्थगित किये हैं, हम लोग जो है आगामी 17 अप्रेल को, जो है सो मान्य मुखमंत्री महोदई के आवास का घहराव किया जाएगा, और 18 तारीक को जो है सो पूरे जिला मुख्याले में मसाल जूरूस होगा, और 19 अस्थारीक को जो है सो पूरे जारखन बंद किया जाएगा, अभी हम लोग के पास में बहुत ज्यादा मर्माहत हैं, क्योंकि हम लोग वे बीच जो गारजियन थे, वो सिरफ मंत्री नहीं थे, बलकि हम लोग तमाम ठात्रों के गारजियन थे, उनके परती सर्दाहंजली व आवास घहराव और जारखंड बंद का एलान जो हुआ था डेट उसको हम लोग अस्थागित करते हैं और इसकी आगे बार-बार आप लोगों को सुचना देते रहेंगे और जहां तक मैंने कहा है कि 17, 18, 19 लगातार तिन द्योसिये जो होगा तो 17 को मानी मुखमंतरी आवास का और जारखंड बंद को अस्थाजित किया जाता है आदर्निया हमारे बीर, माटी पुत्र, जगनात महतों का जो सपना था वो अब हमारे दिलों में, हमारे रगों में और ज्यादा उर्जा भरने का काम कर रहा है और हम लोग आज आदर्निया मुखमंतरी महोदय को भी बिनम करेंगे, चुकि उनके सम्मान पे दो दिन का राज किया सौक का आवाहन किया है और पुरे राज के तमाम सरकारी दफ्तर बंद है दो दिन, तो इनका सच्ची सर्धान जली तभी होगे जो जिसका सबसे बड़े समर्थक और सबसे बड़े चाहता थे 1932 के अधारित खत्यान का अधारित अस्थान निती और नियोजन निती, तो उनका आत्मा को तभी सांती मिलेगी, उसे सच्ची सर्धान जली तभी मिलेगी, जब उसके मांगों को पूरा किया जाएगा, और एक बात है कि हम लोग का जो कार्ज करम था, हम लोग का निर्धारित था कि कल यानि 6 देने वाले थे परसासन को 8, 9 और 10 तारीका, जो राष्टिय सोख के कारण, पूरे सरकारी दफ्तर बंध होने के करण, हम लोग नहीं दे पाए, हम लोग चुकि संविधान को भी मानते हैं, कानून को भी मानते हैं, तो 8, 9 और 10 का कार्ज करम को हम लोग परसासन को भी सुच अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें